हेलो दोस्तों, ABC science coaching centre YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम Geography का पार्ट थ्री, जी हाँ पार्ट थ्री जो कि है वन ख जल संसाधन, इस चैप्टर से जितने भी important क्वेश्चन बन रहे हैं उस सभी का आज सॉल्यूशन हो रहा है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और एक चीज़, ये class10 का है और यहाँ पर डे आपको chapter by chapter objective upload हो रहा है। तो आपको अगर इस एग्जाम देना है इस साल class10 का, तो आप इस वीडियो को जरूर देखें और नीचे कमेंट बॉक्स में अपना नंबर डालें कि आपका कितना नंबर आ रहा है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? देख लीजिए ये 22 में भी आया, 21 में भी, 20 में भी आया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो बिहार का शोक किस नदी को कहते हैं? तो यह है ऑप्शन नंबर सी, कोसी नदी। दो, गोविंद सागर मानव निर्मित कृत्रिम झील, यानी गोविंद सागर जो झील है वो मानव द्वारा निर्माण किया गया है, ये प्राकृतिक झील नहीं है। तो ये संबंधित है किससे संबंधित है, यानी ये किस बांध पर बनाया गया है? तो ये बनाया गया है रिहंद बांध से। नेक्स्ट चलते हैं थ्री नंबर, भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है, यानी भारत में सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? तो ये होती है ऑप्शन नंबर डी, मासिनराम। चार, देश के बांधों को किसने आधुनिक भारत का मंदिर कहा है? देख लीजिए ये कितना इंपॉर्टेंट है, कितना बार आ भी चुका है। तो भारत का मंदिर किसको कहा है? देश के बांधों को, माने देश के बांधों को किसने आधुनिक भारत का मंदिर कहा है? कौन से व्यक्ति हैं? तो ये हैं Pandit Jawaharlal Nehru, option number C. पाँच, पाँच नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। भारत में सबसे लंबा बांध कौन सा है? भारत में सबसे लंबा बांध है ऑप्शन नंबर बी, हीराकुंड बांध। छः, प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत की मात्रा निहित होती है, यानी मनुष्य के शरीर में या कोई भी प्राणी है उनके शरीर में कितना प्रतिशत पानी रहता है? तो ये रहता है ऑप्शन नंबर सी, पैंसठ परसेंट। सात, बृहत क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण ही पृथ्वी को कहते हैं, क्या कहते हैं? पानी की उपस्थिति के कारण हम पृथ्वी को किस नाम से जानते हैं? नीला ग्रह के नाम से, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट चलते हैं आठ नंबर, समुद्र जल का कितना प्रतिशत भाग महासागरों में निहित है, यानी महासागर में कितना प्रतिशत भाग जमा है? तो यह है आठ का ऑप्शन नंबर सी, छियानवे पॉइंट पाँच परसेंट भाग। जल कितने प्रकार के होते हैं? नौमा का आंसर है ऑप्शन नंबर दो। दस है, चंबल घाटी परियोजना में कितने बांध बनाए गए हैं, यानी कितने बांध चंबल घाटी परियोजना में बनाया गया है? तो यह है ऑप्शन नंबर सी, तीन बांध। नेक्स्ट है, नर्मदा घाटी परियोजना से कितने राज्यों को लाभ हुआ, यानी नर्मदा घाटी जो परियोजना बना है उससे कितने राज्यों को इसका फायदा मिला है? तो वो मिला है तीन राज्यों को, ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद है, राष्ट्रीय पेयजल मिशन पहले कितने राज्यों में प्रारंभ किया गया था, यानी पेयजल मिशन को सबसे पहले कितने राज्य में किया गया था शुरू, उसके बाद समय किया गया, तो ऑप्शन नंबर बी, पचपन राज्य में।
नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह, देश में सिंचित कृषि क्षेत्र का प्रतिशत कितना है? यानी कृषि क्षेत्र कितना प्रतिशत है? तो यह है ऑप्शन नंबर ए अड़तीस परसेंट। चौदह, कुल उपलब्ध जल में पीने लायक जल कितना प्रतिशत है? यानी जितना भी जल है उसमें पीने लायक हम सब के लिए कितना प्रतिशत जल है? तो यह है ऑप्शन नंबर बी 2.5, जो कि अब और भी कम गया है। पंद्रह, पृथ्वी पर पीने लायक मीठा जल कितना प्रतिशत है? कितना प्रतिशत जल हम पृथ्वी पर के जो है वो पी सकते हैं? तो यह है ऑप्शन नंबर ए 2.5 परसेंट। सोलह, दिल्ली में खा खास हौज का निर्माण किस सदी में हुआ था? यानी कौन से सदी में ये हुआ था? तो यह है ऑप्शन नंबर बी चौदहवीं सदी। नेक्स्ट है सत्रह नंबर क्वेश्चन, राष्ट्रीय पेयजल मिशन कब आरंभ किया गया? यानी राष्ट्रीय पेयजल मिशन को कब शुरुआत किया गया? तो यह है ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ इक्यानवे। अठारह नंबर है, मेथिन बांध किस नदी पर बना है? यानी मेथिन जो बांध है वो किस नदी पर बना है? तो ये बना है ऑप्शन नंबर ए बराकर नदी पर। उन्नीस, कावेरी जल विवाद कितने राज्यों के बीच है? यानी कितने राज्यों के बीच ये कावेरी जल विवाद हो रहा है? तो ये हो रहा है तीन राज्यों के बीच। बीस, इनमें से कौन बांध बराकर नदी पर नहीं है? यानी कौन कौन सा बांध जो है वो बराकर नदी पर नहीं है, सिर्फ एक ही बांध, बाकी सब बांध बराकर नदी पर है, तो ये है एयर। इक्कीस, इंदिरा गांधी नहर किस राज्य में है? एक इंदिरा गांधी नहर ये है ऑप्शन नंबर डी राजस्थान में। उसके बाद है बाईस, खदीन कहाँ पाया जाता है? तो ये पाया जाता है ऑप्शन नंबर ए जैसलमेर में। अगला है तेईस नंबर क्वेश्चन, तेईस है समुदाय की संपदा किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है ऑप्शन नंबर बी जल को। चौबीस, सबसे गहरी खारे जल की झील कौन सा है? यानी खारे पानी की सबसे <clears throat> खारे पानी की जो जल की झील है वो कौन सा है? तो वो है ऑप्शन नंबर ए मृत सागर। पच्चीस, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर बना है? तो ये भाखड़ा नांगल परियोजना बना है ऑप्शन नंबर बी सतलज नदी पर। छब्बीस, गंडाथूर गांव कहाँ स्थित है? तो ये गंडाथूर गांव स्थित है ऑप्शन नंबर सी मैसूर में। नेक्स्ट चलते हैं सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर है पूर्वोत्तर राज्यों के जल में किसकी मात्रा अधिक मिलती है? पूर्वोत्तर राज्यों के जल में किसकी मात्रा अधिक मिलती है? तो यह है ऑप्शन नंबर बी लोहा की मात्रा अधिक मिलती है। अट्ठाईस, किस देश में कम वर्षा के बावजूद पानी का अभाव नहीं है? यानी पानी कम पड़ता है तब भी वहाँ अभाव उस चीज़ का नहीं है, तो यह है ऑप्शन नंबर सी इजराइल।
क्योंकि वहाँ खेती कम होता है। इनमें से उनतीस, इनमें से कौन जल का स्रोत नहीं है, यानी उससे हमको जल प्राप्त नहीं होता है? तो यह है ऑप्शन नंबर बी नल, क्योंकि नल से पानी तो नहीं ऐसे ना निकलता है, हमको तो उस जमा रखते हैं तभी निकलता है। तीस, मीठे जल की सबसे बड़ी झील का नाम क्या है? तो यह है ऑप्शन नंबर ए टिटिकाका। इकतीस, इनमें कौन बांध दामोदर नदी पर निर्मित नहीं है, यानी दामोदर नदी पर उसका निर्माण नहीं किया गया है? तो यह है ऑप्शन नंबर बी तिलैया बांध, बाकी सब बांध का निर्माण दामोदर नदी पर है। बत्तीस, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है ऑप्शन नंबर सी सुपीरियर झील। तैंतीस, तुंगभद्रा परियोजना किस राज्य में स्थित है? तुंगभद्रा परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो यह है ऑप्शन नंबर डी आंध्र प्रदेश। चौंतीस, भूमिगत टंकी का टांका, टंकी टांका किस राज्य में मिलता है? तो यह मिलता है ऑप्शन नंबर बी राजस्थान। खारे जल की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो यह है ऑप्शन नंबर सी कैस्पियन सागर। छत्तीस, इनमें से किस परियोजना का मुख्य उद्देश्य बाढ़ नियंत्रण रहा है, यानी बाढ़ को नियंत्रण करना है? तो यह है ऑप्शन नंबर बी कोसी परियोजना। नेक्स्ट चलते हैं सैंतीस नंबर, इनमें से किस राज्य को नर्मदा घाटी परियोजना से लाभ नहीं मिल पाता है? तो यह है ऑप्शन नंबर ए झारखंड। अड़तीस, संसार में सबसे लंबा बांध किस नदी पर विकास किया गया है? तो यह किया गया है ऑप्शन नंबर डी महानदी पर। उसके बाद कोसी परियोजना, अड़तीस उनचालीस नंबर, कोसी परियोजना से उत्पन्न बिजली का आधा भाग किस देश को जाता है? यानी कोसी परियोजना से जो बिजली होता है उसका आधा भाग किस देश को जाता है? तो यह जाता है option number A Nepal. Next है चालीस नंबर, चालीस नंबर चलते हैं। वर्षा जल संग्रहण ढांचा हर घर में बनाना किस राज्य में कानूनन अनिवार्य है? यानी किस राज्य में ऐसा है कि आपको हर घर में पानी को जमा करने के लिए बनाना है? तो यह ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु। इकतालीस, संसार की सबसे लंबी नहर का नाम क्या है? संसार की सबसे लंबी नहर का option number A Indira Gandhi नहर। बयालीस, कृष्णा नदी पर विकसित नदी घाटी परियोजना का नाम क्या है? तो यह है option number C Nagarjuna Sagar. तैतालीस, कोसी परियोजना में किस स्थान पर बराज बनाया गया है? तो यह बनाया गया है ऑप्शन नंबर ए हनुमान नगर। उसके बाद है चौवालीस नंबर, चौवालीस नंबर में भारत में जल का सबसे अधिक उपयोग किस कार्य के लिए होता है? यानी पानी का सबसे अधिक उपयोग किस कार्य के लिए होता है? तो यह बी सिंचाई के लिए। पैंतालीस, इनमें राजस्थान की सबसे महत्वपूर्ण परियोजना कौन सी है? तो कौन सी परियोजना है? यह है option number C Indira Gandhi नहर परियोजना। छियालीस, भूमिगत जल का अधिक उपयोग किस क्षेत्र में होता है? तो यह होता है उत्तर भारत में होता है भूमिगत जल का सबसे अधिक उपयोग। अगला है सैंतालीस, भारत स्वतंत्र भारत की पहली नदी घाटी परियोजना कौन है?
तो ये है सैंतालीस का ए नंबर ऑप्शन, दामोदर घाटी परियोजना। अड़तालीस और आज का अंतिम प्रश्न है, भारत में वर्षा के द्वारा प्रतिवर्ष प्रति व्यक्ति लगभग कितना जल मिलता है, यानी प्रति व्यक्ति कितना जल मिलता है पानी का? तो यह है ऑप्शन नंबर बी, चार हजार घन मीटर। तो बच्चों ये वीडियो कैसा लगे, अगर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। और अगर आप ये सब ऑब्जेक्टिव पढ़े हुए हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपका कितना नंबर आ रहा है। जय हिंद।